Dear Students, Welcome to EduHub, EduHub Online Classes में आपका स्वागत है राजस्थान पुलिस के अंदर, स्टेट के बारे में और लोकेशन के बारे में डिस्टिक और लोकेशन के बारे में जो जानकारी अभी रिलीज की गई है यह वीडियो उस रेलेटेड है, मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप कैसे अपना डिस्टिक और लोकेशन पता कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना SSID लोगिन करना पड़ेगा अगर आप अपना SSID लोगिन नहीं कर पा रहे हैं, तो आप मुझे वट्षैप कर सकते हो, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा अगर आपका स्टेटस भी आपको नहीं निकल पा रहा है, तो भी मैं आपको पूरी हेल्प करूँगा तो चलते हैं कि यह कैसे होगा, आपने अपना SSID लोगिन किया, SSID लोगिन करने के बाद में यहाँ पे होम पे क्लिक करना है आपको होम के अंदर ही आपको यहाँ पे my application, notification और ongoing recruitment लिखावा रहा है, ठीके, इसी में notification के अंदर आप देख सकते हो, यहाँ लिखावा रहा है, click here to know your district location, आप इसमें click करेंगे, जैसे इसमें click करेंगे, तो आपके पास यह window open हो जाएगी यह window open होने के बाद में, यहाँ पे आपको application number एंटर करना है, जैसे में पास एक random application नंबर आया है, मैं उसको आपको दिखाता हूँ, यह मैं एंटर किया 83601, उसके बाद मैंने यहाँ पे date of birth एंटर किया, date of birth है 96, उसके बाद है June 3, फिर यहाँ पे एक capture है, इसको यहाँ पे एंटर करना है F6874C, और मैंने इसको submit किया, जैसे मैंने इसको submit किया तो आप देख सकते हो, recruitment name क्या है, recruitment of constable 2019, post constable journal non-TSP, application number आ गया, candidate का नेम आ गया, काना राम मेगवाल, और location आ गया, जून जूनू, Center का जो location है, वो जून जूनू में रहेगा, मतलब आप यह sure हो जाईए कि आपका जो center है, वो next जून जूनू के अंदर आएगा, तो इस तरीके से आप अपना center का location चेक कर सकते हो, अगर आपको कोई भी problem आती है, आप मुझे WhatsApp कर सकते हो, मेरा number है 9024 450184, मैं आपको उसमें पूरी help करूंगा friends, ठीके, thank you friend, have a nice day, bye bye